Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. क्या आपने 12th commerce साइड से पास आउट किया है या आप after 10th commerce subject choose कर रहे हैं? एंड 12th तक तो आप रेगुलर अपना स्कूलिंग जो रहती है वही आप करेंगे, इलेवेंथ एंड 12th। लेकिन 12th के बाद में आप लोगों को काफ़ी कन्फ्यूज़न रहता है कि 12th के बाद हम कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करें या कौन सा कोर्स हमको करना चाहिए। तो 12th commerce स्टूडेंट के लिए मैं कुछ कोर्सेज बताऊंगी इस video में जो कि बेस्ट कोर्सेज हैं, काफ़ी पसंद किए जाते हैं, पॉपुलर कोर्सेज हैं। एंड जो commerce के स्टूडेंट हैं वो ऑब्वियसली अगर आपने commerce सब्जेक्ट चूज़ किया है तो मेन जो रहता है अकाउंटेंट, अकाउंटेंसी का आपको इंटरेस्ट होगा, इसलिए आपने commerce सब्जेक्ट को चूज़ किया है। एंड ये भी डिपेंड करता है कि आप किस फील्ड में जाना चाहते हैं, क्योंकि जो कोर्सेज मैं आपको बताऊंगी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स, अ, जो फील्ड है वो आपको चूज़ करके आगे जाना होगा, तो आपका जिसमें भी इंटरेस्ट है आप उस कोर्स को कर सकते हैं। ओके, सो video में बने रहिएगा और ये video अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अभी हम इस video में सिर्फ कोर्सेज के नाम बताऊंगी मैं आपको, कौन-कौन से कोर्सेज आप कर सकते हैं। इन पर कुछ, अ, वीडियोस मैंने अपलोड किए हुए हैं कुछ कोर्सेज पर, जो कि मेरे first channel government job genuine notification पर अपलोड हैं। इनमें से जो भी कोर्सेज आप एक बार विजिट कर लीजिएगा और जो भी कोर्सेज के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, अभी हम बात करेंगे बैचलर कोर्सेज के बारे में। अगर आप बैचलर कोर्स करना यानी ग्रेजुएशन आप करना चाहते हैं, क्योंकि आप 12th के बाद डिप्लोमा कोर्सेज भी कर सकते हैं, सर्टिफिकेट कोर्सेज भी कर सकते हैं। अभी हम आज के इस video में बैचलर कोर्सेज जो रहेंगे उनके बारे में बात करेंगे, कौन-कौन से हैं जो बेस्ट रहेंगे आपके आगे करियर के लिए। जिसमें फर्स्ट है वीकॉम ऑनर्स, आप सभी जानते हैं वीकॉम ऑनर्स आप कर सकते हैं। सेकंड है chartered accountancy, CA। Chartered accountancy एक ऐसा कोर्स है जिसके थ्रू, आ, जो commerce के स्टूडेंट हैं वो सीए बन सकते हैं। सीए जो बनना चाहते हैं वो चार्टर्ड अकाउंटेंसी का कोर्स कर सकते हैं, जिन्होंने 12th, अ, commerce मैथ साइड से किया हुआ है। सो 12th में मिनिमम 50% यहाँ पर रिक्वायर्ड रहती है, तो आप ca course कर सकते हैं। इसके अलावा CS, company secretary, company secretary course भी आप कर सकते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा पसंदीदा कोर्स है। एंड इसमें भी 12th में 50% मार्क्स के साथ आपका पास आउट होना चाहिए, तो आप कंपनी सेक्रेटरी का कोर्स भी कर सकते हैं। ये जो दो कोर्स हैं सीए एंड सीएस, काफ़ी अच्छे कोर्स हैं एंड काफ़ी पॉपुलर कोर्स हैं, तो आप ये कोर्सेज कर सकते हैं। इसके अलावा BCom in accounting and commerce आप कर सकते हैं, 3 ईयर का ड्यूरेशन इसका रहता है। नेक्स्ट है bba LLB, bba LLB आप कर सकते हैं। bca आप कर सकते हैं, आईटी एंड सॉफ्टवेयर में अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप bca कर सकते हैं। bca की डिग्री कंप्यूटर साइंस एंड जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बीटेक बीई डिग्री के बराबर होती है, इसी के इक्विवेलेंट माना जाता है। काफ़ी जो वैकेंसीज रिलीज होती हैं वहां पर भी बीई बीटेक एंड bca रिक्वायर्ड रहता है। तो आप bca में अगर इंटरेस्टेड हो तो कंप्यूटर, कंप्यूटर में अगर आप इंटरेस्टेड हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर में अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप bca course भी कर सकते हैं after 12th commerce.
bba आप कर सकते हैं, BMS आप कर सकते हैं। इसके अलावा, अ, कुछ कोर्सेज और भी हैं, लाइक यहाँ पर bachelor of business administration BBA जो हमने देखा, BMS bachelor of management studies, okay, bachelor in travel and tourism, bachelor in hospitality, bachelors in event management, bachelors in hotel management, bachelor of journalism. So बहुत से कोर्सेज हैं, आप ये कोर्सेज कर सकते हैं। BA, अ, बैचलर ऑफ आर्ट्स या बैचलर ऑफ वोकेशनल स्टडीज़, बहुत से, अ, अवेलेबल हैं। इसके अलावा डिप्लोमा कोर्सेज भी हैं एंड सर्टिफिकेट कोर्सेज भी हैं, बट हम यहाँ पर bachelor courses, top bachelor courses की बात कर रहे हैं, जिसमें सबसे अच्छे जो कोर्स यहाँ पर जो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, मैंने आपको बताया CA एंड CS। ज़्यादातर जो स्टूडेंट हैं वो CA बनने के लिए ही commerce सब्जेक्ट को चूज़ करते हैं कि आगे चल के हम अपना CA, अ, कोर्स के थ्रू अपना आगे CA, अ, का जो करियर है वो आगे बढ़ाएंगे। तो आप अगर मैथ साइड से, commerce से अगर आपने किया हुआ है अपना 12th पास आउट, देन आप ca course अपनी फर्स्ट चॉइस रख सकते हैं, सेकंड आप CS रख सकते हैं। इसके अलावा क्योंकि कोर्स फीस भी डिपेंड करती है, कोर्स फीस कितनी रहेगी और आपका जो एरिया है जहां से आप करना चाहते हैं कोर्सेज वहां पर अवेलेबल हैं या नहीं, ये भी डिपेंड करता है। तो ये आपकी चॉइस है, लेकिन ये कोर्सेज काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी पसंदीदा कोर्सेज हैं। अगर आप चाहें तो इनमें से कोई एक कोर्स कर सकते हैं। आशा करती हूँ ये video आपको पसंद आया हो। अगर video अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.